नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम आपको business registration करने के बारे में बताएंगे कि कैसे आप ऑनलाइन विदाउट इन्वेस्टमेंट एक रुपया भी आपको खर्च करना नहीं पड़ेगा और किस तरीके से आप अपने बिजनेस का घर बैठे-बैठे सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के अंदर रजिस्ट्रेशन कर सकती हैं। इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी वो आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपके बैंक स्टेटमेंट, आपके पास एक मोबाइल नंबर, एक ईमेल आईडी होनी चाहिए। इसके अलावा जो जो आपका आधार नंबर होगा वो आपके मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए। और उसके बाद आप अपने किसी भी तरह के बिजनेस को, चाहे आप मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस कर रहे हो या सर्विस प्रोवाइडिंग बिजनेस कर रहे हो, हर तरीके के बिजनेस को बहुत ही आसानी से रजिस्टर कर सकते हैं और आपको बाकायदा सर्टिफिकेट मिलेगा, बाकायदा मेमोरेंडम मिलेगा जिसको आप कहीं पे भी लगा सकते हैं और वो सर्टिफिकेट आपका मान्य रहेगा। इसके साथ साथ आप उस सर्टिफिकेट के बेस पर किसी भी बैंक में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और काफ़ी आसानी से आपको मुद्रा योजना के तहत लोन भी मिल जाएगा। तो ये सर्टिफिकेट काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट सिर्फ और सिर्फ दो मिनट में अपना रजिस्ट्रेशन ज़रूर करना चाहिए। आप कैसा भी बिजनेस कर रहे हैं, आपकी दुकान हो, किराना स्टोर हो या कोचिंग सेंटर हो, किसी भी तरह का आपका बिजनेस हो, ई कॉमर्स का बिजनेस हो, ऑनलाइन का कोई भी बिजनेस कर रहे हो, साइबर कैफे का हो, तो आप बहुत ही आसानी से इस काम को कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है तो वो बेल बटन दबा दीजिए, जिससे ऐसी ही आ, ऐसी ही अपडेट आपको फ्यूचर में मिल सके।
तो सबसे पहले आपको क्रोम ओपन करना है और उसमें Aadhaar Udyog dot G O V dot in search करना है। उसके बाद आप Aadhaar Udyog dot G O V वाली Website पे जाइए, किसी और पे मन जाइए, जी ओ वी मतलब गवर्नमेंट Website, और उस पर जाने के बाद आपकी ये Website कुछ इस तरह से दिखेगी। ये एक बैनर चलेगा, इसे हटा भी सकते हैं। अब आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है अपने आधार उद्योग में, तो आप सबसे पहला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हैं। आपका पहले से रजिस्ट्रेशन है तो दूसरा करिए, तो आपका नया है, बिल्कुल एकदम नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो आप कर सकते हो यहाँ पे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। मैं करके बताता हूँ कि किस तरीके से करोगे। पोर्टल को एक बार समझ लीजिए कि इस तरह का पोर्टल है। उसके बाद आपको सबसे पहले अपने आधार नंबर एंटर करना होगा। यहाँ पे आपका जो भी आधार नंबर है, और उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और वैलिड एंड जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना होगा और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। तो मैंने ओटीपी डाल दिया है। उसके पास उसके बाद आपका आएगा टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, आपका बिजनेस कैसा है, एकल स्वामित्व है या साझेदारी में खोला है आपने। उसके बाद पैन कार्ड या कंपनी वगैरह खोली, बहुत सारे ऑप्शन है, उसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं।
और कंटिन्यू करोगे तो यहाँ पे एक फॉर्म आ जाएगा, वो फॉर्म आपको भरना होगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, आपका बिजनेस का नेम क्या है, कब बिजनेस स्टार्ट हुआ था, आपका नेम क्या है, आपका एड्रेस क्या है, बिजनेस का एड्रेस क्या है, आप विकलांग तो नहीं हो, ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब आपको देने पड़ेंगे। अपनी बैंक डिटेल डालनी पड़ेगी, अपने प्लांट का एड्रेस डालना पड़ेगा, आपका टर्नओवर कितना है, बिजनेस स्टार्ट करते टाइम कितना पैसा आपका खर्च हुआ था, ऐसे सभी फीचर यहाँ पे दिए हुए हैं, ये सभी आपको कम्प्लीटली भरने पड़ेंगे। तो एक एक करके आप ये कोड है, कोड का मतलब है आपको अपने बिजनेस की कैटेगरी डिसाइड करनी है। इस पर क्लिक करोगे तो आपका बिजनेस किस कैटेगरी में आने वाला बिजनेस है वो भी आपको यहाँ पे एंटर करना होगा और ये सारी चीज़ें भर के आप कंटिन्यू कर सकती हैं। और जब हमने भर दी तो यहाँ पे हमारे मोबाइल पे एक ओटीपी आया होगा और एक ये कैप्चर कोड है, ये दोनों हमें एंटर करने होंगे। तो दोनों हमने एंटर कर दिए। अब ओके पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारा रजिस्ट्रेशन हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी आ गया और ये हमारा जो उद्यम का आईडी है वो भी हमें यहाँ पे मिल चुका है। तो इसका हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। अब हम इस सर्टिफिकेट को सेव कर सकते हैं अपने इसमें। ये सर्टिफिकेट नहीं है, सॉरी, सर्टिफिकेट आपका वेरिफिकेशन के बाद आएगा, लेकिन मैं आपको एक डेमो के लिए दिखा देता हूँ किस तरह का सर्टिफिकेट हुआ, क्योंकि ऑलरेडी हमारा रजिस्ट्रेशन है। तो दो से तीन दिन के अंदर आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएंगे, तो आप अपना सर्टिफिकेट इसी पोर्टल से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इस नंबर को याद रखें, जिससे इस नंबर को ही एंटर करके आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे इन फ्यूचर जब भी आप डाउनलोड करेंगे। लेकिन अब मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप तीन डॉट पे ओके करोगे तो यहाँ पे प्रिंट उद्योग सर्टिफिकेट का ऑप्शन आता है, तो उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ये उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका था वो डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा और उसके बाद वेरीफाई एंड जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना होगा और उसके बाद आपका ओटीपी आएगा और वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद इस तरीके का सर्टिफिकेट होगा जिसे आप प्रिंट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। तो इतना इजी है इसको यूज करना और काफ़ी आसानी से आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकती हैं।
तो दोस्तों आपने कंप्लीट वीडियो देख ली, आपने समझ लिया होगा कि किस तरीके से आधार उद्योग में अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, वो भी बिना पैसे लगाए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी वो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।